नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
यूपी, उत्तराखंड समेत चार राज्यों में जीत पर भाजपाइयों की मनी होली। यूपी, उत्तराखंड समेत चार राज्यों में शानदार बढ़त पर भाजपाइयों ने जमकर अबीर गुलाल उड़ाए। भाजपा प्रदेश कार्यालय में होली जैसा माहौल दिखा। दोपहर 12 बजे से ही प्रदेश कार्यालय में कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाना शुरू कर दिया था। शाम पाँच बजे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और बाबूलाल मरांडी की मौजूदगी में विजयोत्सव मनाया गया। यहां जमकर पटाखे फूटे, मिठाइयां बांटी गई। साथ ही पार्टी के झंडों व डीजे के धुन पर हजारों कार्यकर्ता सड़क पर झूमते रहे। बता दें, दीपक प्रकाश ने कहा कि चार राज्यों के विधानसभा चुनाव में भाजपा और एनडीए की हुई ऐतिहासिक शीर्ष नेताओं के कुशल मार्गदर्शन के कारण हुआ। उन्होंने कहा कि यह जीत सांस्कृतिक राष्ट्रवाद, विकास और सुशासन की जीत है। यह अंत्योदय, महिला सशक्तिकरण की जीत है। यह तुष्टिकरण और जातिवाद, परिवारवाद के खिलाफ जीत है। शिक्षा की स्थिति सुधारनी है तो विधायक अफसर सरकारी स्कूल में पढ़ाए बच्चे। Jharkhand विधानसभा में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के बजट पर चर्चा के बाद सरकार की ओर से जवाब देते हुए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा कि राज्य में सारे मंत्री, विधायक और अफसरों को अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाना चाहिए, तब शिक्षा का स्तर सुधरेगा। मंत्री ने कहा कि विपक्षी पार्टी के लोग इस संबंध में प्रस्ताव दे, वह इसे पारित कराएंगे। शिक्षा मंत्री ने कहा कि Jharkhand के गांव-गांव में अंग्रेजी शिक्षा पाने के लिए लोग लालायित हैं। एक सौ सत्ताईस प्लस टू स्कूल खोले गए हैं। सरकार राज्य के प्रत्येक जिला, प्रखंड और पंचायतों तक में अंग्रेजी मीडियम स्कूल खोलेगी। अंग्रेजी शिक्षा में राज्य को आत्मनिर्भर बनाने की बात मंत्री ने कही। पांच राज्यों में हार के बाद Jharkhand कांग्रेस में उथल पुथल। पांच राज्यों के चुनाव परिणाम आने के बाद सबसे सकते में कांग्रेस है। पूरे देश की तरह Jharkhand में भी कांग्रेस के नेता हतोत्साहित हैं और वर्षों से मुख्य धारा से दरकिनार लोग अभी से पार्टी नेतृत्व पर सवाल उठाने लगे हैं। वरिष्ठ नेता फुरकान अंसारी एक बार फिर शीर्ष नेतृत्व के खिलाफ मुखर दिखे और कहा कि राहुल गांधी को अपने आसपास के लोगों को ठीक करना चाहिए। गलत सुझावों पर चलने के कारण पार्टी का यह हाल हुआ है। कई नेता Jharkhand में भी गलत निर्णय लिए जाने की बात कर रहे हैं। विधायकों की सुनी नहीं जा रही है और ऐसा ही रहा तो पार्टी के अंदर का विरोध कभी भी विद्रोह का रूप धारण कर सकता है। जमीन डीड ऑनलाइन करने की होगी समीक्षा, दूसरे राज्यों का भी अध्ययन करेगी सरकार। Jharkhand में ई निबंधन पोर्टल के माध्यम से जमीन का विवरण ऑनलाइन प्राप्त करने तथा निर्धारित शुल्क देकर सेल डीड की सर्टिफाइड कॉपी प्राप्त करने की व्यवस्था पर लगी रोक की समीक्षा की जाएगी।
साथ ही दूसरे राज्य में लागू व्यवस्था का भी अध्ययन किया जाएगा। मंत्री हफीजुल हसन अंसारी ने गुरुवार को भाजपा विधायक के ध्यान आकर्षण प्रस्ताव पर यह जानकारी दी। उन्होंने पाँच छः माह में इस पर निर्णय लिए जाने का आश्वासन दिया। इससे पहले बिरंची नारायण ने ऑनलाइन व्यवस्था खत्म करने पर सवाल उठाते हुए कहा कि 12 जून 2021 से ऑनलाइन डीड देखने व ऑनलाइन सर्टिफाइड कॉपी लेने की व्यवस्था खत्म कर दी गई है। बोकारो में दलित छात्रा से गैंग रेप के बाद पेटरवार में बवाल। बोकारो जिले के पेटरवार थाना क्षेत्र में बुधवार की शाम को एक नाबालिग दलित किशोरी के साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना घटी है। दुष्कर्म के मामले की खबर मिलते ही पेटरवार में सनसनी फैल गई। इस घटना से आक्रोशित हजारों ग्रामीणों ने पेटरवार में सड़कों को जाम कर दिया। सात घंटे सड़क जाम के बाद यातायात ठप हो गई और कई किलोमीटर तक सड़क में वाहनों की लंबी कतार लग गई। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए पुलिस ने उग्र भीड़ पर लाठीचार्ज किया। इसके साथ ही आँसू गैस के गोले भी दागे गए। Jharkhand आंदोलनकारियों को नहीं मिल सकता स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने गुरुवार को सदन में साफ साफ कहा है कि Jharkhand आंदोलनकारी को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा नहीं दिया जा सकता, ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। आजसू विधायक सुदेश महतो ने ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के माध्यम से Jharkhand आंदोलनकारियों को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने की मांग की थी। उन्होंने कहा कि आंदोलनकारियों को सम्मान चाहिए, मुआवजा नहीं। इस पर चर्चा के दौरान कई विधायकों ने कहा कि Jharkhand आंदोलनकारियों को तीन चार हजार रुपये मानदेय नहीं, उन्हें सम्मान चाहिए। विधायकों ने Jharkhand आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग में आंदोलनकारियों की पहचान को लेकर बड़ी संख्या में लंबित आवेदनों पर भी सवाल उठाए। Jharkhand से नहीं हटाए जाएंगे श्रमिक मित्र। वर्ष 2015 में प्रखंड स्तर पर बहाल किए गए 526 श्रमिक मित्र नहीं हटाए जाएंगे। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने इसका आश्वासन सदन को दिया। इससे पहले विधायक सरजू ने अपने ध्यानाकर्षण प्रस्ताव में कहा कि राज्य सरकार ने अब तक पंचायत स्तर पर श्रमिक मित्रों का चयन करने का निर्णय लिया है, जिसकी अधिसूचना में कहा गया है कि वैसे श्रमिक मित्र जो तीन साल तक काम कर चुके हैं, उन्हें पंचायत स्तर चयनित होने वाले श्रमिक मित्रों में दोबारा शामिल नहीं किया जाएगा। जेपीएससी की सातवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा शुरू। Jharkhand लोक सेवा आयोग की सातवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा शुक्रवार से कड़ी सुरक्षा के बीच Ranchi के ग्यारह केंद्रों पर शुरू होगी। तेरह मार्च तक होने वाली यह परीक्षा प्रत्येक दिन दो दो पालियों में होगी। पहली पाली की परीक्षा सुबह दस बजे से अपराह्न एक बजे तक तथा दूसरी पाली की परीक्षा अपराह्न दो बजे से पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। पहले दिन पहली पाली में पहले पत्र की परीक्षा सामान्य हिंदी एवं सामान्य अंग्रेजी की होगी। सौ सौ अंकों की इस परीक्षा में न्यूनतम तीस अंक लाना अनिवार्य होगा।
आंदोलनरत पुलिसकर्मियों ने काला बिला लगाकर की ड्यूटी। झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन के आह्वान पर जिले के सभी थाने के पुलिसकर्मी आंदोलन पर हैं। बुधवार सुबह से पुलिसकर्मियों का काला बिला आंदोलन शुरू हुआ है। जानकारी के अनुसार 11 मार्च तक पुलिसकर्मी काला बिला लगाकर ड्यूटी करेंगे। इसके बाद भी Jharkhand सरकार पुलिसकर्मियों की मांगे नहीं मानी तो 21 मार्च से उपवास आंदोलन शुरू होगा। एसोसिएशन ने इसकी चेतावनी सरकार को दे दी है। Jharkhand में एक बार फिर कोरोना के केस बढ़ने लगे हैं। Jharkhand में कोरोना के सत्तासी नए केस मिले हैं, जबकि 28 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 336 है। भारत में चौंतीस सौ अंठावन नए केस मिले, जबकि बावन सौ छिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या इकतालीस हज़ार सात सौ अड़तालीस है। शिक्षा मंत्री से मिला वित्त रहित संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल। वित्त रहित संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मिला। स्कूल कॉलेजों के अधिग्रहण एवं वित्तीय वर्ष 2021-22 के अनुदान की राशि पूर्व की भांति सीधे विभाग से संस्थाओं के खाते में भेजने की मांग की। मोर्चा के प्रतिनिधियों ने मंत्री से कहा कि डीईओ के खाते में जाने से बिचौलिया हावी हो जाता है, पारदर्शिता बनी रहे और राशि की बंदरबाट न हो, इसलिए अनुदान की राशि सीधे संस्थाओं के खाते में भेजी जाए। दरोगा नियुक्ति नियमावली के खिलाफ दायर याचिका खारिज। Jharkhand हाई कोर्ट ने दरोगा नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है। चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने कहा कि जब नियमावली बनती है तो सभी प्रावधान लागू होते हैं। बसंत कुमार महतो ने याचिका दाखिल कर कहा था कि जेएसएससी की ओर से दरोगा की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। बाद में राज्य सरकार ने नई नियमावली लागू किया और दौड़ की दूरी को घटा दिया। ऐसे में अगर उक्त नियमावली नियुक्ति में लागू कर दी जाती है तो उनका चयन हो जाएगा। जेएसएससी का कहना था कि विज्ञापन के बाद कानून बना है, इसलिए नियुक्ति पर उक्त कानून लागू नहीं होगा। हर बात पर खड़े हो जाते हैं, सीट पर फेविकॉल लगा देना चाहिए शिक्षा मंत्री। Jharkhand के बजट सत्र में गुरुवार को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग पर चर्चा हुई और सदन से पास हो गया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने वर्तमान सरकार के द्वारा शिक्षा के प्रति कटिबद्धता और पिछली सरकार की नाकामियों को सदन में रखा। मंत्री जगरनाथ महतो ने सदन में कहा कि वैसे तो उन्हें नहीं बोलना चाहिए, पर वो चाहते हैं कि विपक्ष की तरफ शिक्षा को बेहतर बनाने का एक प्रस्ताव दिया जाए। शिक्षा मंत्री ने कहा कि कोविड काल का सबसे ज़्यादा प्रभाव शिक्षा विभाग पर पड़ा है। पिछले पाँच साल में सबसे ज़्यादा शिक्षा विभाग को बर्बाद किया है। पारा शिक्षकों के साथ राज्य सरकार ने न्याय करने का काम किया, जबकि पिछली सरकार ने लाठी से पीटने और जेल भेजने का काम किया था।
यूक्रेन युद्ध का असर Jharkhand में दिखा। रूस यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध का असर Ranchi में भी दिखने लगा है। वह असर है बढ़ती महंगाई। घर बनाने का सपना हो या रसोई का तेल, सब कुछ आम आदमी से दूर होता जा रहा है। महंगाई की आग फैलती जा रही है। इसका असर आम राजधानी वासियों की जेब पर दिख रही है। रोजमर्रा के सामान की कीमत बढ़ गई है। इसके अलावा कई ऐसे रॉ मटेरियल और सामान हैं जो रूस और यूक्रेन से आते हैं। इस कारण आम लोग परेशान हैं। इधर विशेषज्ञों का कहना है कि यदि पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ गए तो कीमतों में और आग लगा देगी। टीपीसी एरिया कमांडर अभय जी ने किया सरेंडर। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीपीसी का एरिया कमांडर अभय जी उर्फ सकेंद्र यादव ने गुरुवार को पलामू जिले के उपायुक्त शशि रंजन व एसपी चंदन कुमार के समक्ष दो तीन पॉइंट एक पाँच बोल्ट एक्शन राइफल व चौदह जिंदा कारतूस के साथ आत्मसमर्पण कर दिया। पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में डीसी, एसपी व अन्य अधिकारियों ने फूल माला पहनाकर नक्सली एरिया कमांडर को समाज के मुख्य धारा में स्वागत किया गया। मौके पर उपायुक्त ने बताया कि आत्मसमर्पण करने के बाद अभय उर्फ सकेंद्र को Jharkhand सरकार के आत्मसमर्पण एवं पुनर्वास नीति के तहत पूरा लाभ दिया जाएगा। इसके तहत उसके पास अपनी पत्नी के साथ ओपन जेल में भी रहने का विकल्प है। जगरनाथ महतो विधायकों को गिफ्ट देंगे साइकिल। Jharkhand विधानसभा में गुरुवार को Jharkhand बजट सत्र के लिए विधानसभा की कार्यवाही आरंभ कर दी गई। सभी विधायकों को मंत्री जगरनाथ महतो का गिफ्ट, सभी विधायकों को जगरनाथ महतो साइकिल गिफ्ट में देंगे। आपको बता दें कि विधानसभा के सम्मेलन कक्ष में जगरनाथ महतो द्वारा गिफ्ट किया गया साइकिल का वितरण होगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के मानदेय पर सरकार शीघ्र लेगी निर्णय। महिला एवं बाल विकास मंत्री जोबा मांझी ने Jharkhand विधानसभा में गुरुवार को चल रहे Jharkhand बजट सत्र के दौरान सदन को जानकारी देते हुए कहा कि आंगनबाड़ी केंद्रों में कार्यरत पोषण सखियों की सेवा और मानदेय पर Jharkhand सरकार शीघ्र निर्णय लेगी। इस पर Jharkhand सरकार विचार कर रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र ने इनका मानदेय बंद कर दिया है। इस स्थिति में इनका मानदेय कई माह से लंबित है। आपको बता दें कि डोरंडा स्थित चिड़िया प्राधिकरण सभागार में आयोजित कार्यक्रम में आंगनबाड़ी सेविका व सहायिकाओं को संबोधित करते हुए मंत्री जोबा मांझी ने कैबिनेट में इस पर चर्चा करने पर आश्वासन दिया था। Ranchi में ट्रैफिक चालान कटा पर राशि जमा नहीं कर रहे लोग। Ranchi ट्रैफिक पुलिस द्वारा आरएलबीडी व एएनपीआर कैमरे व एफटीवीआर से पिछले वर्ष 2021 में 10 करोड़ से ज़्यादा का जुर्माना वसूला गया। इसमें रेड लाइट सिग्नल तोड़ने, बिना हेलमेट, बिना मास्क सहित अन्य नियमों को तोड़ने पर चालान किए गए हैं। ये चालान जनरेट हुए लेकिन इसकी वसूली नहीं की जा सकी है। एक वर्ष की वसूली में केवल तीन करोड़ की ही वसूली हो सकी, जबकि सात करोड़ बकाया है। इसकी वसूली के लिए Ranchi के ट्रैफिक एसपी सौरभ ने कंट्रोल रूम में पुलिसकर्मियों को निर्देश दिया है कि सभी को वसूली के लिए एसएमएस भेजी जाए।
Jharkhand के दो लाख पचहत्तर हजार दिव्यांग सरकारी सुविधाओं से हैं वंचित। Jharkhand में करीब दो लाख पचहत्तर हजार दिव्यांगों के पास दिव्यांगता प्रमाण पत्र नहीं है। इस कारण वे सरकारी योजनाओं का लाभ प्राप्त नहीं कर पा रहे। राज्य सरकार ने निर्णय लिया है कि अभियान चलाकर सभी दिव्यांगों को 31 मार्च तक दिव्यांगता प्रमाण पत्र दिया जाए। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी उपायुक्तों को तय समय में सभी दिव्यांगों का प्रमाण पत्र जारी करने के लिए दिशा निर्देश जारी दिया है। सरकार का अनुमान है कि राज्य में करीब पाँच लाख दिव्यांग हैं। राज्यपाल ने बाल विवाह उन्मूलन का दिया मंत्र, तीन बेटियों को दो दो लाख देने की घोषणा। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि अगर समाज शिक्षित हो जाए तो बाल विवाह जैसी सामाजिक बुराई अपने आप ही समाप्त हो जाएगी। बाल विवाह जैसी कुप्रथा को दूर करने के लिए समाज के प्रत्येक व्यक्ति को जागरूक होने की आवश्यकता है। इस मौके पर उन्होंने बाल विवाह उन्मूलन के लिए काम करने वाली तीन बेटियों को दो दो लाख रुपए प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा भी की। संस्था आली द्वारा Ranchi के होटल बीएनआर चाणक्य में बाल विवाह पर परिचर्चा का आयोजन किया गया था। Jharkhand में बालू घाटों की नीलामी को लेकर सरकार की तैयारी। Jharkhand में एक अप्रैल से नई पॉलिसी के तहत बालू के उठाव के साथ साथ खरीद बिक्री की जाएगी। तीन श्रेणियों में बालू की नीलामी होगी। इकतीस मार्च तक नीलामी हो जाएगी। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह व खनन सचिव पूजा सिंघल ने बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर पूर्वी सिंहभूम समेत राज्य के सभी जिलों के डीसी, एसएसपी व जिला खनन पदाधिकारी को नई पॉलिसी की जानकारी दी। दस हेक्टेयर से कम वाले बालू घाट और दस हेक्टेयर से पचास हेक्टेयर के बालू घाट की नीलामी जिला स्तर से होनी है। इसकी सूची दो तीन दिनों के अंदर निगम उपलब्ध कराएगा, जबकि पचास हेक्टेयर व उससे ज़्यादा बड़े बालू घाटों की नीलामी राज्य निगम ऑनलाइन करेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.